नमस्कार, NCERT Guruji में आपका बहुत बहुत स्वागत है। यह है क्लास सिक्स की संस्कृत की किताब रुचिरा का पंचमः पाठ chapter 5 Vriksha. वने वने निवसन्तो वृक्षाः वनम वनम रचयन्ति वृक्षाः। वने वने का मतलब है कि हर वन में, निवसंतो मतलब रहते हैं, वृक्षा मतलब बहुत सारे पेड़। इसे इस तरह लिखा है कि वृक्ष हर वन में निवास करते हैं, हर वन में रहते हैं। अगली पंक्ति है वनम वनम रचयन्ति वृक्षा। वनों का निर्माण, रचना वृक्ष करते हैं, बहुत सारे वृक्ष मिलके वनों की रचना करते हैं। तो इसे इस तरह लिखा है कि इस तरह वृक्ष कई जंगल बनाते हैं, कई वन की रचना करते हैं। शाखा दोलासीना विहगाह। विहगाह पक्षी को कहते हैं, बर्ड को कहते हैं। शाखा पेड़ के ब्रांच को कहते हैं, टहनी को कहते हैं। दोला झूले को कहते हैं और आसीना मतलब बैठे हुए हैं। पूरी पंक्ति का मतलब है कि पक्षी शाखा रूपी झूले पर बैठे हुए हैं। तैः किमपि कूजन्ति वृक्षा, शायद पक्षियों के माध्यम से वृक्ष कुछ कह रहे हैं। पिबन्ति पवनम जलम संततम, वृक्ष हमेशा हवा और पानी पीते रहते हैं। साधु जनाः इव सर्वे वृक्षाः, सभी वृक्ष सज्जनों की तरह होते हैं, साधुजनों की तरह होते हैं। स्पृशन्ति पादैः पातालम च, वृक्ष अपने पैरों से, जड़ों से पाताल को छूते हैं। स्पृशन्ति का मतलब है स्पर्श करते हैं, छूते हैं। पादैः मतलब पैरों से, और पेड़ के पैर क्या होंगे, उनकी जड़ें होंगी। और पाताल हम जानते हैं जमीन के अंदर पाताल होता है। नभः शिरसु वहन्ति वृक्षाः, नभ आकाश को कहते हैं और शिरसु मतलब अपने सर से, वहंती मतलब धारण करते हैं, वृक्षा बहुत सारे पेड़, मतलब वृक्ष अपने सर पे आकाश को ओढ़े हुए हैं, धारण किए हुए हैं, रखे हुए हैं। पयोदर्पणे स्वप्रतिबिंबम कौतुकेन पश्यन्ति वृक्षाः। पयोदर्पणे मतलब पानी रूपी दर्पण में, और दर्पण आईने को कहते हैं, मतलब पानी से बने आईने में स्वप्रतिबिंबम मतलब स्व मतलब अपना और प्रतिबिंब मतलब फोटो, तस्वीर, कौतुकेन मतलब आश्चर्य से, पश्यन्ति मतलब देखते हैं, वृक्षा मतलब बहुत सारे पेड़, पेड़ जल रूपी आईने में अपनी प्रतिबिंब, अपना इमेज आश्चर्य से देखते हैं। प्रसार्य स्वच्छाया संस्तरणम कुर्वन्ति सत्कारम वृक्षा। वृक्ष अपने छाया रूपी बिछौने को बिछाकर प्रसार कर सबका आदर सत्कार करते हैं। कुर्वन्ति सत्कारम वृक्षा, वृक्ष अपने छाया को पसार कर लोगों का आदर सत्कार करते हैं। आइए इसके प्रश्न अभ्यास को देखें। पहला प्रश्न है, वचनानुसारम रिक्त स्थानानि पूरयत। वचन के हिसाब से खाली जगहों को भरना है।
तो जिस तरह वनम वने वनानी होगा उसी तरह जलम जले जलानी होगा, बिंबम बिंबे बिंबानी होगा। और जिस तरह वृक्षम वृक्षौ वृक्षान है उसी तरह पवनम पवनौ पवनान होगा और जनम जनौ जनान होगा। आइए प्रश्न दो को देखते हैं। कोष्ठकेषु प्रदत्त शब्देषु उपयुक्त विभक्तिम योजित्वा रिक्त स्थानानि पूरयत। कोष्ठक में जो शब्द लिखे हैं उसमें सही विभक्ति लगाकर खाली स्थान को भरना है। तो जिस तरह रोटिका रोटी शब्द के लिए रूट वर्ड है तो उसकी कौन सी विभक्ति लगेगी और यहाँ पे कौन सा वर्ड आएगा वो आइडेंटिफाई करना है। तो जिस तरह अहम डैश खादामी के लिए अगर रोटी का रूट शब्द में हमें इस खाली स्थान को भरना होता तो हम कहते कि अहम रोटिकाम खादामी। उसी तरह अगर इस खाली स्थान को भरना है और रूट शब्द जल है कि त्वम डैश पिबसी, तो कहेंगे कि त्वम जलम पिबसी, तुम पानी पीते हो। अगला है कि छात्र डैश पश्यति, शब्द है दूरदर्शन, तो सेंटेंस बनेगा छात्र दूरदर्शनम पश्यति। आप साथ साथ अपनी किताब में पेंसिल से लिख भी सकते हैं इसको। अगला शब्द है वृक्षा पवनम पिबंती, वृक्ष हवा पीते हैं, पवन शब्द के लिए पवनम आ गया। उसी तरह ताह डैश लिखंती और शब्द है कथा, तो ताह कथाम लिखंती। अगला है आवाम डैश गच्छावह और शब्द है जंतुशाला, तो इसके लिए सेंटेंस बनेगा आवाम जंतुशालाम गच्छावह। अगला प्रश्न है प्रश्न तीन, अधोलिखितेषु वाक्येषु कर्तृपदानि चिनुत। नीचे लिखे वाक्यों में से कर्ता कौन है, सब्जेक्ट कौन है, वो चुनना है। तो सेंटेंस है कि वृक्षा नभः शिरसु वहन्ति, वृक्ष अपने सर पे आकाश को धारण किए हुए हैं। तो इसमें काम कौन कर रहा है, किसके बारे में बात हो रही है, तो वृक्ष के बारे में बात हो रही है, तो वृक्ष हमारा कर्ता हुआ। उसी तरह विहगाः वृक्षेषु कूजन्ति, तो यहाँ कर्ता विहगा है, पक्षी हैं। अगला है पयोदर्पणे वृक्षाः स्वप्रतिबिंबं पश्यन्ति, पानी में वृक्ष अपनी फोटो देखते हैं, तो कौन अपनी फोटो देख रहा है, तो वृक्ष देख रहे हैं, तो वृक्ष हमारा कर्ता है। अगला है कृषकः अन्नानि उत्पादयति, किसान अन्न उपजाते हैं, तो इसमें काम कौन कर रहा है, कृषक काम कर रहा है, किसान काम कर रहे हैं, इसलिए कृषक हमारा कर्ता हुआ। अगला है सरोवरे मत्स्याः सन्ति, किसके बारे में कहा जा रहा है, मछलियों के बारे में कहा जा रहा है कि सरोवर में, तालाब में मछलियां हैं, तो कर्ता कौन है, मछलियां हैं, मत्स्याः। अगला प्रश्न है प्रश्नानाम उत्तराणि एक पदेन लिखत, इन सभी प्रश्नों के उत्तर एक शब्द में लिखने हैं। तो वृक्षाः कैः पातालम स्पृशन्ति, वृक्ष किस चीज से पाताल को छूते हैं, तो वृक्ष पैरों से पाताल को छूते हैं, पादैः। तो जिस तरह शब्द में पूछा गया है कैः, उसी तरह हम उत्तर देंगे कि पादैः। अगर वृक्षाः किम रचयन्ति पूछा जाएगा तो हम उत्तर देंगे कि वृक्षाः वनम रचयन्ति। अगला है कि विहगाः कुत्र आसीनाः, तो विहगाः शाखा दोलायाम आसीनाः, मतलब शाखा रूपी झूले पे पक्षी बैठे हैं। प्रश्न था कि पक्षी कहाँ बैठे हैं, कुत्र मतलब कहाँ होता है। अगला है कि कौतुकेन वृक्षाः किम पश्यन्ति, कौतुकेन मतलब आश्चर्य से वृक्ष किसको देखते हैं, तो स्वप्रतिबिंबम पश्यन्ति, वृक्ष आश्चर्य से अपनी इमेज देखते हैं, अपनी तस्वीर देखते हैं। कहाँ देखते हैं, तो जल रूपी आईने में देखते हैं। अगला प्रश्न है समुचितैः पदैः रिक्त स्थानानि पूरयत, उचित शब्द से खाली स्थान भरिए। एक वचन, द्विवचन और बहुवचन भरना है और प्रथमा, द्वितीया, तृतीया और ये संबोधन तक आया है, तो आइए इसे भरें। तो प्रथमा विभक्ति में जिस तरह गजः गजौ गजा होता है उसी तरह अश्वः अश्वौ अश्वाः होगा। द्वितीय विभक्ति की तरफ आते हैं। द्वितीय विभक्ति में जिस तरह सूर्यम सूर्यौ सूर्यान है उसी तरह चंद्रम चंद्रौ चंद्रान होगा। तृतीय विभक्ति में विडालेन विडालाभ्याम विडालैः है, उसी तरह मंडुकेन मंडुकाभ्याम मंडुकैः होगा। चतुर्थी विभक्ति में सर्पाय सर्पाभ्याम सर्पेभ्यः, उसी तरह वानराय वानराभ्याम वानरेभ्यः, ये चतुर्थी विभक्ति के लिए है। पंचमी में मोदकात मोदकाभ्याम मोदकेभ्यः और वृक्षात वृक्षाभ्याम वृक्षेभ्यः। षष्ठी विभक्ति में जनकस्य जनकयोः जनकानाम और शुकस्य शुकयोः शुकानाम। सप्तमी विभक्ति शिक्षके शिक्षकयोः शिक्षकेषु, मयूरे मयूरयोः मयूरेषु। अगर आपने किसी एक शब्द का याद किया होगा प्रथमा विभक्ति से संबोधन तक तो आप इसे भर पाएंगे। अगर आपने बालक का याद किया होगा तो उसमें बालकस्य बालकयोः बालकानाम, बालके बालकयोः बालकेषु होता है, तो केवल शब्द बदल रहे हैं, इसका रूप वैसा ही होता है। सप्तमी में शिक्षके शिक्षकयोः शिक्षकेषु, मयूरे मयूरयोः मयूरेषु और संबोधन के लिए हे बालक, हे बालकौ, हे बालका और नर्तक के लिए नर्तक नर्तकौ नर्तका। अगला प्रश्न है भिन्न प्रकृतिकम पदम चिनुत, जो वर्ड अलग प्रकृति का है उसे चुनना है, मतलब इसे इंग्लिश में हम ऑड वन आउट कह सकते हैं, जो सबसे अलग है उसे चुन के निकालिए। तो यहाँ शब्द है गंगा, यमुना, नर्मदा और एक शब्द बीच में आता है लता। लता एक तरह का पौधा है और ये गंगा, यमुना और नर्मदा ये तीनों नदियां हैं, तो इन तीनों में सबसे अलग कौन है? लता सबसे अलग है, तो हमने लता को चुन लिया। अगला है उद्यानम, कुसुमम, फलम और एक है चित्रम।
मतलब अगर बगीचे, फूल और फल को देखें तो ये एक जैसे हैं, एक ग्रुप में रख सकते हैं हम इन्हें, ये सारे गार्डन में मिलते हैं, लेकिन चित्र बिल्कुल ही अलग है। तीसरा है लेखनी, तूलिका, पाठशाला और एक है पक्षी। तूलिका पेंट ब्रश को कहते हैं, लेखनी कलम को कहते हैं और पाठशाला हमारा स्कूल, हमारा विद्यालय, हमारा ट्यूशन होता है। लेकिन पक्षी इन तीनों से अलग हैं, इसलिए हमने पक्षी को ऑड वन आउट चुना है। अगला है आम्रम, कदली फलम, नारंगम, ये तीनों फल के नाम है आम, केला और नारंगी। और लड्डू जो है मोदकम, वो इन तीनों से अलग है, यह एक फल नहीं है, इसलिए हमने यहाँ पे मोदकम को चुन लिया। और इसी के साथ ख़त्म होता है आपका ये chapter 5। मुझे उम्मीद है आपको ये समझ आया होगा। अगर आपका कोई भी सवाल हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखिए। हमारी इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलता हूँ आपसे अगले चैप्टर की वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।